Welcome to all of you. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि बच्चों को टेंस और Ones का कॉन्सेप्ट किस तरीके से आसानी से समझाया जा सकता है कि कन्फ्यूजन बिल्कुल भी ना रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। बच्चों को टेंस और Ones का कॉन्सेप्ट समझाने के लिए हम डिवाइड कर लेते हैं numbers को Ones और टेंस फैमिली में। Ones फैमिली में भी नाइन मेंबर्स हैं और टेंस फैमिली में भी नाइन मेंबर्स हैं। Ones फैमिली के नाइन मेंबर्स जहाँ पर सिंगल डिजिट नंबर है, वहीं टेंस फैमिली के nine members double digit number हैं। Ones फैमिली के मेंबर्स वन के कॉम्बिनेशन से बने हैं, जबकि टेंस फैमिली के मेंबर्स टेन के कॉम्बिनेशन से बने हैं। तो चलिए इस बात को और अच्छे तरीके से समझ लेते हैं। जैसे कि अगर मैं एग्जांपल लेती हूँ नंबर फोर, नंबर फोर के अंदर कितने Ones हैं? वन, टू, थ्री, फोर। इसका मतलब ये है कि नंबर फोर फोर वन के कॉम्बिनेशन से बना है, नंबर फोर के अंदर फोर Ones हैं। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे कि नंबर एट, नंबर एट के अंदर कितने Ones हैं? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Number eight बना है एट Ones के कॉम्बिनेशन से। बहुत साफ है कि नंबर एट के अंदर एट Ones हैं। इसी तरीके से हम बात करते हैं टेंस फैमिली की। टेंस फैमिली में अगर मैं एग्जांपल लेती हूँ थर्टी का, तो हम देखते हैं थर्टी के अंदर कितने टेंस हैं? वन, टू, थ्री। नंबर थर्टी के अंदर हैं थ्री टेंस, क्योंकि नंबर थर्टी थ्री टेंस के कॉम्बिनेशन से बना है। उसी तरीके से अगर मैं एग्जांपल लेती हूँ नंबर सेवेंटी का, तो हम देखते हैं नंबर सेवेंटी के अंदर कितनी टेंस हैं? One, two, three, four, five, six, seven. Number seventy के अंदर हैं सेवन टेंस। इसका मतलब है कि नंबर सेवेंटी सेवन टेंस के कॉम्बिनेशन से बना है। लेकिन हमारे पास और बहुत से नंबर होते हैं जो कि टेंस और Ones फैमिली के कॉम्बिनेशन से बनते हैं। तो चलिए जान लेते हैं ऐसे numbers के अंदर टेंस और Ones का पता किस तरीके से लगाया जाए। एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं नंबर थर्टी टू को। जब हम नंबर थर्टी टू को बोलें तो थोड़ा रुक रुक कर बोलें, जैसे कि नंबर थर्टी टू। जब हम ऐसे बोलेंगे तो नंबर अपने आप ही टू फैमिलीज़ में डिवाइड हो जाएगा। नंबर थर्टी रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि ये डबल डिजिट नंबर है और एक प्लेस पर ज़ीरो आ रहा है, ये रिप्रेजेंट करता है कि वो टेंस प्लेस का नंबर है। और नंबर टू क्योंकि एक सिंगल डिजिट नंबर है, वो रिप्रेजेंट करता है कि वो Ones प्लेस का नंबर है। अब इनमें टेंस और Ones का पता लगाना बहुत ही आसान। One ten, two ten, three ten. It shows that number thirty के अंदर है थ्री टेंस। दूसरी तरफ नंबर टू, नंबर टू के अंदर कितने Ones हैं? वन, टू। नंबर टू के अंदर हैं टू Ones, तो हम लिखेंगे टू Ones. तो इसी तरह से आपने देखा नंबर थर्टी टू के अंदर हैं थ्री टेंस और टू Ones. इसी तरीके से हम एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिया नंबर फिफ्टी फोर का, हमने धीरे से बोला नंबर फिफ्टी four. जब हमने इस तरह से बोला तो नंबर अपने आप ही टू फैमिलीज़ में डिवाइड हो गया और इसके बाद यह पता लगाना कि इस नंबर में कितने टेंस और कितने Ones हैं बहुत सिंपल है। One ten, two, three ten, four ten, five ten. Number fifty के अंदर होते हैं फाइव टेंस और नंबर फोर के अंदर होते हैं one, two, three, four. Number four के अंदर होते हैं four ones. It shows number fifty four के अंदर हैं five tens and four ones. तो देखा आपने फैमिली में डिस्ट्रीब्यूट करते ही किस तरीके से ये कॉन्सेप्ट बहुत आसानी से बच्चों को समझ में आ जाएगा। उम्मीद है इस वीडियो से आपको टेंस और Ones का कॉन्सेप्ट समझने और समझाने में बहुत आसानी हुई होगी। इस वीडियो को देखने के लिए, keepgrowing के साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Keep practicing, keep growing.